जय हिंद, नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का UTKARSH ACADEMY KHILCHIPUR के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। crpf trademan exam के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे प्यारे साथियों, और आज इसका हम लोग ग्यारहवां पार्ट डिस्कस करेंगे। इससे पहले वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो एग्जाम के अंदर बार-बार पूछे जाते हैं ऐसे क्वेश्चन की दस श्रृंखला हम लोग पूरी कर चुके हैं, आज ग्यारहवां पार्ट पढ़ेंगे। पूरे वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा, बहुत ही शानदार और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इसमें लिए गए हैं। तो जीके एंड जीएस का आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, भारतीय संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं? चार ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, सही जवाब आपको चूज करना है। तो इसका राइट आंसर याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय संविधान के भाग चार ए में मूल कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं। इतनी जानकारी आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नागरिकों के मौलिक कर्तव्य उन्नीस सौ छिहत्तर में सरकार द्वारा गठित स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों पर बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इन्हें संविधान में ऐड किया गया है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक भूबंद देश है? इंपॉर्टेंट लगाइएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आ सकता है। भारत, मलेशिया, स्विट्जरलैंड, पाकिस्तान। तो इसका राइट आंसर याद रखिएगा Switzerland. Option number C correct answer है, यानी स्विट्जरलैंड याद रखिएगा एक भू भूबंद देश हो जाएगा। और याद रखिएगा स्विट्जरलैंड की राजधानी हो जाएगी बर्न। मलेशिया की राजधानी अगर एग्जाम के अंदर पूछ लिया जाए कुआलालंपुर हो जाएगी। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद हो जाएगी और इंडिया की कैपिटल न्यू दिल्ली हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध के प्रथम प्रवचन को कहा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा धर्म चक्र प्रवर्तन। Option number B correct answer याद रखिएगा। जो महात्मा बुद्ध थे उनके प्रथम प्रवचन को धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। और याद रखना इंपॉर्टेंट जानकारी, बुद्ध की मृत्यु को कहा क्या कहा जाता है एग्जाम में पूछ ले तो महापरिनिर्वाण सूत्र या फिर महापरिनिर्वाण भी कहते हैं। इतनी जानकारी इस क्वेश्चन से आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति के पद की रिक्ति अवश्य भरनी होती है के भीतर। चार ऑप्शन दिया गया, छः महीने, बारह महीने, एक महीना, तीन महीने। तो प्यारे साथियों याद रखिएगा अगर भारत के राष्ट्रपति का पद खाली होता है तो छः महीने के अंदर पुनः रिक्त पद को भरना जरूरी है। और अनुच्छेद अनुच्छेद छप्पन याद रखिएगा, अनुच्छेद छप्पन के तहत राष्ट्रपति के पद को छः महीने के अंदर भरना अनिवार्य है। अगले क्वेश्चन की यदि बात की जाए, अनिवासी भारतीय एनआरआई दिवस अंकित किया गया है, या फिर कहें तो हम लोग याद रखना इसे भारतीय प्रवासी दिवस भी कहते हैं, प्रवासी भारतीय दिवस भी कहते हैं। इंपॉर्टेंट एक दिवस एग्जाम के अंदर आता है, तो याद रखिएगा नौ जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस या फिर अनिवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। और याद रखना इसी दिन उन्नीस सौ पंद्रह में 1915 में जो महात्मा गांधी है दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, इसीलिए प्रतिवर्ष इसे 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, रुधिर हैं, चार ऑप्शन दिए गए, संयोजी ऊतक, उपकला ऊतक, पेशी ऊतक या फिर प्रजनक ऊतक। तो प्यारे साथियों इसका सही जवाब याद रखिएगा, रुधिर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी संयोजी ऊतक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में आप लाल पांडा कहाँ पा सकते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा, याद रखना। भारत में लाल पांडा सिक्किम में पाया जाता है। Option number D correct answer हो जाएगा। और याद रखिएगा सिक्किम का राज्य पशु अगर आपसे पूछ ले तो लाल पांडा कहलाता है। इतनी जानकारी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर आठ है, संयुक्त राष्ट्र का एसडीजी का पूर्ण विस्तार। चार ऑप्शन आपको दिए गए, सही जवाब कमेंट करना है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी करे, करेक्ट आंसर हो जाएगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स एसडीजी का पूरा नाम हो जाएगा। वर्ष 2015 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 2030 तक के लिए निर्धारित यह सत्रह वैश्विक लक्ष्यों का एक संग्रह है एसडीजी। तो इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की यदि बात किया जाए, हिंडोला महल और जाज महल वास्तुकला की किस क्षेत्रीय शैली से जुड़े हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। तो याद रखिएगा हिंडोला महल और जहाज महल वास्तुकला की मांडू शैली से जुड़े हैं। Option number A correct answer हो जाएगा। और ये मांडू, मांडू मध्य प्रदेश में पड़ता है, इतनी जानकारी भी आपको याद रखना है। हिंडोला महल का निर्माण किसने करवाया अगर एग्जाम में पूछा जाए तो होशंग शाह के शासनकाल में हुआ था। और उसके बाद जहाज महल का अगर पूछ ले तो याद रखना मांडू सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक ने इसका निर्माण करवाया था। इतनी जानकारी इस क्वेश्चन से आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति के बारे में क्या सही नहीं है? यानी लोकसभा का सदस्य होता है, राज्यसभा का सदस्य होता है, किसी भी सदन का सदस्य होता है और सांसद नहीं होता है। सांसद यानी संसद का सदस्य नहीं होता। तो option number D correct answer हो जाएगा। जो उपराष्ट्रपति होता है संसद का सदस्य नहीं होता है। बाकी तीन ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएंगे। तो इसका right answer option number D आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रेड बनाने के लिए आवश्यक घटक क्या हैं? चार ऑप्शन आपको दिए गए, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ब्रेड बनाने के लिए मैदा और खमीर आवश्यक घटक हो जाएंगे। Option number A correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहते हैं? इंपॉर्टेंट लगाइएगा, एग्जाम के अंदर बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया। तो आपातकालीन हार्मोन अगर एग्जाम में पूछे adrenaline, option number A correct answer हो जाएगा। और याद रखना जो ऑप्शन में आपको दिया गया थायरोक्सिन, वसा, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के उपापचय को नियंत्रित रखता है थायरोक्सिन। और एग्जाम में पूछ लेता है ये इंसुलिन की खोज किसने की, तो आपको बताना है फ्रेडरिक बेंटिक, इसका नाम याद रखना है। अगले क्वेश्चन की यदि बात करें, सामुदायिक नेतृत्व में योगदान के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? पुरस्कार का क्वेश्चन एक भी नहीं छोड़ना, एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। तो याद रखना रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय Acharya Vinoba Bhave, option number B correct answer हो जाएगा। और याद रखना रेमन मैग्सेसे पुरस्कार फिलीपींस के राष्ट्रपति के नाम पर यह दिया जाता है। और याद रखना एग्जाम में पूछ सकता है कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार कब से शुरू किए गए, तो उन्नीस सौ सत्तावन डेट आपको याद रखना है। बांग्लादेश की संसद में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? चार ऑप्शन आपको दिए गए, 350, 340, 322, 363। तो प्यारे साथियों याद रखिएगा बांग्लादेश की संसद में अधिकतम सदस्यों की संख्या 350 हो जाएगी। Option number A correct answer याद रखना है। और एग्जाम में पूछ लेता है कि बांग्लादेश की संसद का नाम क्या है, तो याद रखना बांग्लादेश की संसद को जातीय संसद बोला जाता है। इतनी जानकारी आपको याद रखना है। आगे यदि बात करें प्रकाश के वैद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की? Snell, Newton, Maxwell, Young. तो प्यारे साथियों प्रकाश के वैद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज मैक्सवेल के द्वारा की गई। Option number C correct answer हो जाएगा। और याद रखना मैक्सवेल ने इसे 1865 ईस्वी में खोजा था। इतनी जानकारी इस क्वेश्चन से आपको याद रखना है। तो प्यारे साथियों ये थे वेरी मोस्ट और इम्पोर्टेंट 15 क्वेश्चन जो आपको एग्जाम के अंदर इसी प्रकार से देखने को मिलेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने सभी दोस्तों तक इसे पहुंचाने में मदद करें। चैनल पर यदि पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में हम लोग, तब तक पढ़िएगा। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।